Hello friends, once again welcome back to your own YouTube channel Learning Need. आपको जैसा कि पता है कि डेली रात को नौ बजे एक क्लास होती है Current Affairs की। डेली बेसिस पे हम देखते हैं जो भी दिन भर की घटनाएं होती हैं, सब कुछ मॉक टेस्ट के फॉर्म में जो कुछ भी याद करने लायक है आपके एग्जाम के लिए, तो ये सारी चीज़ें देखते हैं। मॉक टेस्ट के फॉर्म में होता है क्योंकि एग्जाम में मॉक टेस्ट के फॉर्म में क्वेश्चंस आपके आने हैं, तो कहीं ना कहीं आपको प्रिपरेशन उस हिसाब से होनी चाहिए। और अगर आपने दिन भर में आपने कुछ ऐसी चीज़ें देखी हैं, न्यूज़पेपर पढ़ा है, ये सारी चीज़ें देखी हैं, तो ऑप्शन सामने आने के बाद आपको बिल्कुल याद आ जाता है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन बिना टाइम वेस्ट किए। सो, आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? देखिए, हर बार बताती हूँ, जो भी सूचकांक वगैरह होता है उसमें इंडिया का कौन सा स्थान है यह ज़रूर आपको याद रखना है हर टाइप के इंडेक्स में, क्योंकि क्वेश्चन इससे आते हैं। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर जो हो जाता है वो क्या होता है आपका। ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही होता है इसका, इक्यावनवा स्थान जो है मिला है, हाल में ही में जारी किया गया है वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक, और भारत का स्थान जो है वो है इक्यानवा। ब्रिटिश संस्थान है the economist group, तो उसने जो है ये जारी की है, पूरी रैंकिंग जो है वो जारी की है। दो हज़ार उन्नीस की सूची में ये जारी की गई है, हालांकि अभी जारी हुई है बट दो हज़ार उन्नीस के लिए जारी हुई है। ओके, तो इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में नागरिकों की लोकतांत्रिक स्वतंत्रता की स्थिति एक वर्ष में कम हुई है। पिछले एक साल में कहीं जो लोकतांत्रिक स्वतंत्रता थी वो भारत में कम हो गई है, जितनी पहले थी उतनी अब नहीं है, ऐसा इसने माना है। और इस सूची में चीन जो है वो एक सौ तिरानवें स्थान पर है और नॉर्वे जो है वो शीर्ष पर है, सबसे फर्स्ट पे है, और उत्तर कोरिया सबसे लास्ट में है। तो सबको पता ही है कोरिया लास्ट ही में रहेगा, है ना, लोकतांत्रिक स्वतंत्रता के मामले में। एनीवेज चलिए, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाता है, निम्नलिखित में से किस दिन प्रत्येक वर्ष सुभाष चंद्र बोस जयंती मनाई जाती है? तेईस जनवरी, बाईस, इक्कीस या बीस जनवरी? सो करेक्ट आंसर होता है इस क्वेश्चन के लिए आपका ऑब्वियसली ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्योंकि हम आज तेईस जनवरी और हम आज ही का ये करंट अफेयर देख रहे हैं। तो तेईस जनवरी को सुभाष चंद्र बोस जी की आज जो है मनाई गई है एक सौ तेईसवीं जयंती, ठीक है, एक सौ तेईसवीं जयंती आज मनाई गई है फिलहाल दो हज़ार बीस में। और जन्म की बात करते हैं तो आज ही के दिन अठारह सौ सत्तानवे में इनका जन्म हुआ था। और जो सेकेंड वर्ल्ड वार चल रहा था उस दौरान इनका इनके उन्होंने सोवियत संघ, जर्मनी, जापान जैसे देशों की यात्रा की थी। इनके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं, ऑलरेडी सबको पता है। ब्रिटिश सरकार के के सरकार के खिलाफ भी इन्होंने सहयोग मांगा था। और जापान में उन्होंने आज़ाद हिंद फ़ौज की भी स्थापना की थी, जो उनके बारे में ज़्यादा फेमस है। और जर्मनी में इन्होंने आज़ाद हिंद रेडियो भी आरंभ किया था। और ऐसा माना जाता है कि अठारह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को एक विमान दुर्घटना में इनकी मृत्यु हुई थी। हाल ही में किस देश ने दक्षिण एशिया क्षेत्र में पहली बार ई पासपोर्ट सुविधा आरंभ की है? भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान या फिर श्रीलंका?
तो करेक्ट आंसर होता है इस क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर बी, बांग्लादेश ने स्टार्ट किया है। और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने ये जाए कब स्टार्ट किया है? कल किया था, यानी कि बाईस जनवरी दो हज़ार बीस को देश के नागरिकों के लिए ई पासपोर्ट सुविधा को स्टार्ट कर दिया है। बांग्लादेश दक्षिण एशिया में ये सुविधा आरंभ करने वाला पहला देश भी बन चुका है कहीं ना कहीं, जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक पासपोर्ट सेवा दी जाएगी, ठीक है, दी जाती है, आप ये ऐसा कह सकते हैं। बांग्लादेश में कुल मिला के उनसठ जो है पासपोर्ट केंद्र द्वारा ई पासपोर्ट उपलब्ध कराए जाएंगे, ठीक है। सो इसी के साथ बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में केंद्रीय सूची में अन्य पिछड़ा वर्ग के भीतर जातियों के उपवर्गीकरण की जांच के लिए गठित आयोग के कार्यकाल को कितना समय बढ़ाने को मंजूरी दी है? तीन माह, चार माह, पाँच माह या फिर छः माह? और यहाँ पे करेक्ट आंसर होता है फोर के लिए आपका ऑप्शन नंबर डी, छः माह बढ़ाने की मंजूरी दी हुई है। फिर इसी के साथ देखते हैं पांचवा क्वेश्चन, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में बाईस जनवरी दो हज़ार बीस को महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया? चीन, रूस, नाइजीरिया या सूडान? और सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी, नाइजीरिया, ये इसका सही आंसर हो जाता है। तो विदेश मंत्री कौन है? एस जयशंकर जी। तो इन्होंने नाइजीरिया देश में बाईस जनवरी दो हज़ार बीस यानी कि कल के दिन को महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन जो है किया है, ठीक है। और यह कन्वेंशन सेंटर एक कुल मिला के बहुत बड़ा सा, विशाल सा, आधुनिक सा, पर्यावरण के अनुकूल सुविधा के रूप में डिज़ाइन किया गया है। और कुल मिला के एस जयशंकर भारत के पहले विदेश मंत्री हैं जिन्होंने नाइजीरिया की यात्रा की है। इसके पहले किसी विदेश मंत्री ने नाइजीरिया की यात्रा की ही नहीं है भारत के। किस देश ने हाल ही में ओजोन को नुकसान पहुंचाने वाले रसायन हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन को चरणबद्ध तरीके से समाप्त किया? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, आपका ई वी एस के लिए भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जी के के लिए भी, Current Affairs के लिए भी, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको याद रख लीजिएगा, स्नैपशॉट ले लीजिएगा। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होता है। ये थोड़ा स्पेशल इसलिए भी हो जाता है कि आपका ऑप्शन नंबर ए सही होता है, भारत। तो यस, बात करते हैं एच सी एफ सी, ठीक है, एच सी एफ सी जो आपकी गैस होती है जो कि बहुत ही ज़्यादा कहते हैं कि प्रदूषित है और कहीं ना कहीं ओजोन को बहुत नुकसान पहुंचा रही है, तो इसका इस्तेमाल फोम के निर्माण में बेसिकली किया जाता है और इसे कठोर पॉलीयूरेथेन फोम के निर्माण के लिए भी यूज़ में लाया जाता है। कुल मिला के मंत्रालय द्वारा जारी बयान के अनुसार भारत ने ऊर्जा संरक्षण को बढ़ावा देने वाली जो ये पर्यावरण हितैषी प्रौद्योगिकी को अपनाने का ही रास्ता चुना है। और इस पहल के साथ ही भारत दुनिया के उन चुनिंदा देश में शामिल हो गया है जो गैर ओजोन क्षरण प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, कुछ ही देश हैं ऐसे जो यूज़ कर रहे हैं, भारत अब इस लिस्ट में शामिल है, जिससे वैश्विक ताप वृद्धि यानी कि जो ग्लोबल वार्मिंग है उस पर थोड़ा सा कंट्रोल किया जा सके। इसी के साथ देखते हैं हमारा अगला प्रश्न आज का। दक्षिण अमेरिका के किस देश को हाल ही में जी सेवेंटी सेवन समूह की अध्यक्षता दी गई? ब्राजील, गुयाना, अर्जेंटीना या चिली? चलिए देख लेते हैं क्या सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए। तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी गुयाना। तो जी सतहत्तर की अध्यक्षता दो हज़ार उन्नीस में फिलिस्तीन के पास थी। और इसकी स्थापना अगर हम कहते हैं कि कब हुई है, देखिए कहीं कहीं पे आपको ऐसे हिंदी से भी लिखा मिलेगा जी सतहत्तर, कहीं पे जी सेवेंटी सेवन ऐसा लिखे मिलेगा, एक ही चीज़ है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में हुई थी, जिनेवा में की गई थी ये। और ये विकासशील देश का अंतर सरकारी संगठन आप इसे कह सकते हैं, ये ऑर्गेनाइजेशन है इस तरह की जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनकी। तो भारत भी इस समूह का सदस्य है, जाहिर सी बात है कि भारत भी हमारा डेवलपिंग कंट्री में शामिल था। अब बात करते हैं जी समूह में कुल कितने देश शामिल हैं। अगर ये प्रश्न आता है तो तीन सौ सॉरी एक सौ चौंतीस देश जो है इसमें शामिल हैं। और इसका नाम क्यों जी सेवेंटी सेवन क्यों पड़ा है, क्योंकि इसकी जब स्थापना हुई थी तो कुल मिला के उस समय पे कुल सतहत्तर देशों ने मिलकर इसकी स्थापना की थी, मूल रूप से मूल स्थापना। उसके बाद फिर शामिल होते गए, सदस्य बढ़ते गए, लेकिन इसका नाम जो है वो जी सतहत्तर ही रहे आया। देखेंगे अगला प्रश्न, हाल ही में किस संस्था द्वारा वैश्विक गरीबी उन्मूलन पर ध्यान केंद्रित करने हेतु टाइम टू केयर नामक रिपोर्ट का प्रकाशन किया गया है? तो इस क्वेश्चन के लिए जो आपका करेक्ट आंसर हो जाता है वो हो जाता है ऑप्शन नंबर ए ऑक्सफैम। ये इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑक्सफैम एक प्रमुख गैर लाभकारी समूह है और ये जो है उन्नीस जो है स्वतंत्र चैरिटेबल संगठनों का एक संघ आप समझ सकते हैं कि इसके अंतर्गत जो है नाइनटीन चैरिटेबल जो ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, वो शामिल हैं। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयालीस में। मुख्यालय इसका केन्या की राजधानी नैरोबी में स्थित है। बढ़ेंगे हमारे अगले प्रश्न की ओर। अच्छा, वीडियो अच्छा लग रहा हो तो फटाफट से एक बार लाइक कर दीजिएगा, आपके लाइक से मिलता है मोटिवेशन। और जीके की क्लास हमारे दूसरे चैनल Exam Dose पे चल रही है, जो इसका लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से जाके एक बार चेक कर सकते हैं। आगे भी कई क्लासेस उसी पे चलेंगी। हाल ही में वैज्ञानिकों ने किस देश के मच्छरों में पाए गए एक नए वायरस को यादा यादा वायरस नाम दिया है? भारत, नेपाल, चीन, ऑस्ट्रेलिया। ये भी आपका अच्छा क्वेश्चन हो जाता है। देखिए जो क्वेश्चन साइंस से आ गया, जो क्वेश्चन आपका पर्यावरण से आ गया, वो आपके मल्टीपल सब्जेक्ट में काम आ जाता है, तो इसलिए उसको ज़रूर ध्यान रखना है।
ओके, तो इसके लिए करेक्ट आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर डी ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे सही हो जाता है। ये एक अल्फ़ा वायरस है। अगर हम बात करते हैं यादा यादा वायरस की तो ये एक अल्फ़ा वायरस है। Alpha virus positive sense single stranded R N A virus के एक जीनोम के साथ छोटे गोलाकार आ, कह सकते हैं युक्त एक विषाणु या वायरस होते हैं, जिसको वायरस को हिंदी में कहते हैं विषाणु। ये वायरस के एक ऐसे समूह से संबंधित होते हैं जिसमें चिकनगुनिया वायरस है और आपका जो इंसेफेलाइटिस करके वायरस वायरस एक था, काफ़ी टाइम पहले आया वो, मतलब सुनने में आता था, वो वायरस है। ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। इस टाइप के कई सारे अल्फ़ा वायरस शामिल हैं। ये बस एक दो एग्जाम्पल्स हैं, बहुत सारे इसमें शामिल हैं और ये मुख्य रूप से मच्छरों द्वारा प्रसारित होते हैं, ये चीज़ का ध्यान रखना है। So move to the next question. हाल ही में जीरो सॉरी जारी not zero वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? अगेन यहाँ पे सूचकांक में भारत का स्थान पूछा है। इस टाइप के क्वेश्चन पे आपको बहुत फोकस करके रखना है और इसके लिए करेक्ट आंसर आपका हो जाता है ऑप्शन नंबर बी बहत्तरवें स्थान पे है। तो यह सूचकांक जो होता है वो दुनिया के देशों को उनकी तरक्की करने, प्रतिभाओं को अपने साथ बनाए रखने और आकर्षित करने की उनकी क्षमता के आधार पर तैयार किया जाता है। तो अगर भारत की करते हैं बात तो भारत की रैंकिंग बहत्तरवीं है इसमें, और वैश्विक प्रतिभा के मामले में इस जो कंपटीशन को मापने वाला ये सूचकांक है, इसमें दुनिया के एक सौ बत्तीस देशों को शामिल किया गया है। एक सौ बत्तीस में बहत्तरवें नंबर पे भारत है। सो, हमारा छोटा सा सेशन होता रो डेली की तरह रोज़ होता है। और जो लोग चैनल पे न्यू हैं, जिन लोगों ने पुरानी क्लास मिस कर दी है, सबकी अलग अलग प्लेलिस्ट बनी है, एक बार जाइए और चेक ज़रूर करिएगा। So thanks for watching, keep studying. Video पसंद आए लाइक करिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। Bye bye.